जै मातादी दोस्तों लोग हिंदु शास्त्र को जानते हैं उन लोगों को यह बात बताने की कोई अवशक्ता नहीं आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा उपाई बताऊंगी यह उपाई हम इलाइची के साथ करेंगे आपको ध्यान रखना होगा कि यह उपाई करते वक्त आपको कोई भी न देखे यदि आप बहुत सारी परिशानियों से घिरे हुए हो आपको लगता है कि आपके उपर किसी की बुरी नजर हो जिसके वज़ा से आपको इन सभी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और आपका साथ कोई भी नहीं दे रहा है तो आपको चिंता करने के बिल्कु लाइची को आपको लिपेट देना है और उसकी एक पोटली बना देनी है इस पोटली को बादने के लिए आप लाल धागे का इस्तिमाल करें और इस पोटली को आपने घर में ऐसी जगा चुपा देना है कि वो किसी की नजर में ना आए गर कोई भी सदस्से इसे देखना ले ऐसी जगा आपको इस पोटली को रख देना है यह उपाय आपको एक बात का ध्यान रखना होगा जिस भी इस दिन आप ये उपाई करोगे उस दिन से अगले 21 दिन बाद आपको स्पोटली को वहां से उठाकर पानी में विसरजित करना होगा अगर आपके घर के आसपास पानी ना हो तो आप इसे किसी पेड के नीचे भी दबा सकते हैं अगर वो पेड़ पीपल का हो तो और भी शु भनेवा दोस्तों